नवस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे और आपकी से यूटूब चैनल स्मार्टेग में दोस्तों हर बार की तरह जबार भी आज हम आप सभी के लिए बैटरीन वीडियो लेकर रहे हैं HP का इंक Z316 प्रेंटर यूज करते हो तो यहां पर आपने देखा हुगा कि अगर आप एक दो साली यूज करोगे तो उसके बाद कभी कभार प्रेंटिंग में कोई ना कोई कलर मिस हो ही जाता है जैसे कि आपको पता हुगा कि यह जो HP का 316 प्रेंटर है इसमें चार इंक की बोटले डलती है जिन चार कलर मेंसे यहां पर मैजंटा साइन येलो बिलैक इनहीं चारो कलर की मदश से यहां पर सारी इस प्रेंटर में होती है तो कभी कबार क्या होता है कि अगर आप इस प्रेंटर का ज्यादा इस्तमाल कर ले तो या फर काफी समय तक इस्तमाल नहीं करते हो तो इस प्रेंटर की जो इस प्रेंटर की जो स्रेंज होती है जिसमें से आइंक सप्लाई होती है कॉटेज को उसमें यह भर जाती है तो ऐस पर प्रॉबलम होने लगते हैं प्रिंटाओ लेने में अब सब्सक्राइब करेंदा हाते हैं न्युक्त प्र प्रिंटालेगे तार में हम ना państwa प्रिंटार को solve कर सकते हो यहां पर सबसे पहले तो आपको क्या करना है HP inkz316 printer का एक software होता है जो की driver होता है सबसे पहले तो आपको उसे install कर लेना है ठीक ना जैसे आप install कर लेते हों install करने के बाद सिंपली आपको उसका software जो है कुछ इस तरीकी से उसे open कर लेना आप चाहो तो यहां search bar में भी search कर सकते हो hp ink jet tank यहां पर इतना ही search करोगी तो आ जाएगा software कुछ इस तरीके से उसे आप open कर लिजेगा इसके बाद आपको यहाँ पर maintenance your printing पर आ जाना है maintenance your printing पर simply आपको click कर दीना है जैसे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरीकी है कि आपको options देखने को मिलेगे पहला तो रहेगा print quality तो यहाँ पर आप test page निकाल सकते हो कुछ इस तरीके से यहाँ पर देख सकती हो कौन सा color आपका miss हो रहा है अगर यह चारू चीज़े आ रही है तब तो और कोई प्रॉब्लम है इस प्रिंटर को आपको अपने नजदी की hardware swap पर ले जाना होगा बहीं पर चेक्रवाना होगा और अगर इंकी की प्रॉब्लम आ रही है इस तरीकी का अगरा चलेगी और दो-तिन प्रिंट आउट निकलेंगे आपके तो आपको टेस्ट करना है कि इस बफरेंग के वाद आपके जो प्रिंट आउड़ों सही आ रहे हैं या फे नहीं और आपने अच्छे से चेक कर लिया है कि हाँ भाई आपकी जो प्रिंटिंग में एक नहीं कलर मिस हो रहा है तो सबसे पहले तो आप क्या किजीगा अपने प्रिंटर के इंक टैंक में चेक किजीगा कि कहीं इंक खतम तो नहीं होगी कम से कम 20% इंक से उपर होनी चाहिए आपके प्रिंटर में ठीक न अगर 20% इंक से कम है इंक आपके प्रिंटर में तो आपको इंक करने ही कि आधा टेंक भराए से हाही से तो यहां पर आपको बार बार यही प्रोसीजर बार बार कम से कम बीक से 25 वार इस प्रोसीजर को करना है तबиноカンタ disposition सही आ जाएगी हो सकता है एक ही बारे में प्रिंटिंग सही आए जड़ दो भार में आए तिन भार में चार भार में पांच बार हमें बार भार प्रेस करईगा दूसरे नंबर का जो ओप्सन्स दिख लहा हैँ अगर कुछ इस तरीकी से ए आइकन बना है ना एक अगर आपका जो कलर है एक क्यूपर एक आ रहा है मिसमैच हो रहा है इस टूल का इस्तमाल करना होगा और अगर आप क्लीन प्रिंटर करना चाहिए जो कई वार क्या होता है कि प्रिंटर के अंदर गंदगी आ जाती है दोस्तों अपने ड्राइवर के माध्यम से रेपेर करने का प्रोसीजर समझ आ चुगा हुआ अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट करना ना भूले साथ इसाथ देगा इंस्ट्राग्राम आड़ी को फॉलो करें तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो मे इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद